हेलो दोस्तो स्वागत है आपको फिर से आपके अपने यूटूब चैनल RKGS Study Points में हाथ दोस्तो अगर आप लोग बिहार बोर्ड बार्मी का तयारी कर रहे हैं 2025 के लिए तो आप लोग सही वीडियो को देख रहे हैं चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए पहला कोईश्चन है पानी का बेद्यूत पराबेद्यूत अस्तिरांग होता है बताए पानी का पराबेद्यूत अस्तिरांग होता है तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number a 80 होता है तो अगला question देखिए आवेश का भीमा होता है बताइए आवेश का भीमा क्या होता है तो इसका correct answer हो जाएगा option number a 80 दो नमबर का right answer option number a हो जाएगा दोस्तो अगला question देखिए संबंध Q बढ़ावर एनी में निमने लिखित में कौन N का मान संभब नहीं है तो इसका right answer हो जाएगा option number c 4.2 तीन का right answer c हो जाएगा अगला question देखिए बिद्यूत भीभब है बताए बिद्यूत भीभब क्या है तो वो एक अधीश रास है option number b correct answer हो जाएगा चार नमबर का अगला question देखिए क्या है जब किसी बस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका दरब्यमान बढ़ता है घटता है अचर रहता है या बढ़ या घट दोनों सकता है बताए कि जब किसी बस्तु को आवेशित किया जाता है उसके charge डाला जाता है तो उसका दरब्यमान क्या होता है उसका दरब्यमान में तो बढ़ या घट सकता है दोनों हो सकता option number d correct answer हो जा गया इसलिए आप लोग इसका आंसर कमेंट में बताइए कि कुलंब बल जो है वो कैसा बल है तो वह एक केंद्रिया बम बिद्यूत दोनों है मतलब अप्शन नमर सी करेक्ट आंसर हो जागी है जो है केंद्रिया बल और बिद्यूत बल दोनों है लगला क्वेश्चन और ऑबेश टीयानी चार्ज उस पर डाला जाता है तो उसकी तिर्जा में क्या होती है तो बढ़ जाती अपसे नमर इस जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा साथ नमर का अगला कोश्चन देखिए किसी विद्यूतिय छेतर में चालक को रखने पर उसके अंदर विद्यूतिय शेतर का मान क्या होता है तो सुनने हो जाता अप्षन नमर सी करेक्ट आंसर हो जागा एट नमर का तो अगर आप लोग को हिंदी समझ में नहीं आदा तो आप लोग इंगलीज में भी देख सकते हैं क्योंकि हम क्वेश्चन जो है बैलिंगोल सेट किया है इसलिए आप लोग जो है इंगलीज से भी देख करके याद कर सकते हैं तो अगला कोईश्चन देखिए क्या है किसी संधारिता की धारिता का मातरक होता है क्या हो जाएगा संधारित्र की धारिता का मातरक तो इसका क्रेक्ट आंसर हो जागा अप्षन नमर सी फेराडे नौ का अप्षन नमर सी correct answer हो जाएगा अगला question है एक bolt बराबर होता है बता एक bolt बराबर क्या होता है तो one कुलोंब प्रति जूल होता है option number C correct answer हो जाएगा 10 नमर का अगला question देखिए निम्लिकित में से कौन सदीष रासी है बताईए इसमें से कौन सदीस रासी है बिद्यूत विभव बिद्यूत छेतर की तिवरता बिद्यूत आवेस या आवेस के प्रिश्ट घनत हुआ बताइए कि किसका मात्रक जो है भी एम होता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उप्सन अबर डी विद्यूत ये छेतर का अगला कोश्चन देखिए विद्यूत धारीता का मात्रक होता है बता है विद्यूत धारीता का मात्रक क्या होता है तो इसका करेक्ट आंसर हो लगा बाद में फिर याद करना नहीं पड़ेगा अगला कोईशन देखे क्या है नीले रंग के लिए कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड होता है वो कितना होता है तो वो जो होता है उच्छे होता है अपसे नबर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरा नमर का चोदर नमर का दोस्त अपसे नमर सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका अगला कोईशन देखे है प्रतिरोधों के समांतर करम में निमने लिखित में से कौन रासी समान रहती है कौन रासी समान होती है प्रतिरोधों के समांतर करम में विभूांतर धारा विभूांतर और धारा दोनों या इन में से कोई नहीं तो याद रखिएगा 60 नमर के खरेक्ट अंसर हो जागा अपस नमर ये विवांतर जो कि प्रतिर्वध सवांतर करम में समान रहती है अगला क्वेशन देखिए क्या है विद्यूत हीटर विद्यूत हीटर में जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है वह है क्या है वह जिस परकार विद्यूत हीटर में जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है वह है प्लेटीनम टंगर्स्टन या नाइक्रोम तो श Το नमर का रहइट अंसर हो जागा दोस्तो नाईक्रोम जिसको विद्यूत हीटर में उपयोग किया किला वो कितना बार पूछा जा चुका है आप लोगों के इसलिए आप लोग इस question को जरूर याद कर लिजिएगा अगला question देखिए क्या है धातविक चालकों का ताप बढ़ने पर उनका प्रतिरोध क्या होता है बता दीजिए अगर धातविक चालकों का ताप बढ़ जाता ह उसके प्रतिरोध का बढ़ता है उप सण नमर बी एंच हो जाएगा इस question का अगला question होता है ए अगला question देखिए बिभवा, मापी, के तार की लंबाई बढ़ा, देने पर संकूलन बिंदू प्राप्त होता है वो जो प्राप्त होता है वह अधिक, लंबाई पर पराप्त होता है अगला कोईशन देखिए किसके द्वारा मापा जा सकता है यह मीटर का प्रतिरोध होता है मताई ए मीटर का प्रतिरोध कितना होता है तो यह होता है सुनने होता बहुत काम होता है दोस्तों सोरी बहुत काम होता है मीटर का प्रतिरोध अगला कोईशन देखिए क्या है लोहा होता है बता देजिए बहुत ही वी वी कोईशन आपके एक्जाम में देखने को मिल सकता है इसलिए आप लोग जो है वीडियो को लास् टांसर हो जाएगा इसका अगला कोईशन देखिए क्या है विश्वत रेखा पर नमन कौन का मान होता है विश्वत रेखा पर नमन कौन का मान कितना होता है तो बहुत ही मज़ेदार कोईशन है आप लोग याद कर लीजिएगा विश्वत रेखा पर जो नमन कौन का मान होता ह है वह 0 होता है option number 1 correct answer हो जाएगा इसका कि अगला question देखे दोस्तों क्या है नमन कौन का मान उतुरी धूर्भ्ष से बिश्वत रेखा के और जाने पर क्या होता है नमन कौन का मान जो है अगर उतुरी धूर्भ्ष से बिश्वत रेखा के ओड़ जाता है तो उसका मन घटता है अप्शन नमर सी जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा अगला कोईशन देख लिए क्या है कि किसी चुम्बक का चुम्बक की आघुर्ण है क्या होता है किसी चुम्बक का चुम्बक की आघुर्ण तो वह एक जो है सदीस रासी होता है अप्सन नमर भी correct answer हो जाएगा इसका अगला question दिखे क्या है एक henry बराबर होता है एक henry बराबर कितना होता है बहुती भी भी आप formula है ये question भी आपके exam में कितना बार पूछा जा चुगा इसलिए जो है आज हम जो भी question है वो पूछा हुआ ही question आप लोग को जो है करवा रहे हैं इसलिए आप लोग जो है वीडियो का skip ने करिएगा और याद करते चलिएगा question को तो एक henry बराबर कितना होता है तो 10 के power 3 mh होता है अप्सन नमर एक correct answer हो जाएगा अगला question देख लिए अन्योनन प्रेक कत्व का मातरक है बता दिए अन्योनन प्रेक कत्व का मातरक कौन सा है इसमें से तो henry होता है अप्सन नमर C correct answer हो जाएगा इसका अगला question है दोस्तो और बहुती भी भी आई question है कि प्रती बाधा का मातरक होता है बताए प्रती बाधा का मातरक क्या होता है तो वो होता है ओम option नमर B correct answer हो जाएगा तीस नमर का अगला question देखिए क्या है निमनलिकित में से कौन बिदू चुमबकिया तरंग नहीं है बताए इन में से कौन बिदू चुमबकिया तरंग नहीं है परकास तरंगे, X किरने, धवनी तरंगे या अबरक्त किरने तो इसका correct answer हो जाएगा option number C, धवनी तरंगे अगला question देखिए क्या है दूर संचार के लिए उप्युक्त बिकिरन है दूर संचार के लिए कौन सा उप्युक्त बिकिरन है पराम बैंग नहीं, धिरिश्य प्रकास, X किरने या माइक्रो तरंगे बहुत ही भी एक question है इसका correct answer आप लोग comment में बता दीजिए जल्दी बताइए क्या हो जाएगा इसका correct answer तो याद कर लिजिएगा इसका correct answer हो जाएगा option number D अगला question देख लिजिए फोर डाय उप्टर छमता वाले लेंस की फोकस दूरी होती है फोर डाय उप्टर छमता वाले लेंस की फोकस दूरी कितना हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा 0.25 meter option number 1 correct answer हो जाएगा अगला question है कांच के लिए करांति कोन होता है कांच के लिए करांति कोन कितना होता है तो यह लगभग 42 degree होता option number D correct answer हो जाएगा इसका अगला question है एक स्वस्त बैक्ती के आँख के लेंस की फोकस दूरी लगभग होती है तो आप लोग question को पहले पढ़ लिजिएगा एक स्वस्त बैक्ती के आँख के लिए लेंस की फोकस दूरी कितनी होती है तो वो होती है 2 cm इसलिए आप लोग question को 25 cm धर्म राके पढ़ के टीकने कर दिजिएगा फोकस दूरी के लिए जो है 2 cm ही होता है एक स्वस्त बैक्ती के लिए आँख के लेंस इसलिए आप लोग पढ़ लिजाए question फी टीक आउट करिएगा तिले अगला question देखिए क्या है समतल दर्पन की वक्रता तिर्जया होती है बताए समतल दर्पन की वक्रता तिर्जया कितनी होती है तो वो अनान्त होती है option number A correct answer हो जाएगा अगला question देख लिजिये पतली जिली के रंगीन दिखने का कारण है ब्रकास का वेग महत्तम होता है कब होता है परकास का वेग महत्तम हवा में सीशा में पानी में या निर्वात में तो इसका correct answer हो जाएगा दोस्तो निर्वात में, option number D, correct answer हो जाएगा इसका, अगला question देख लिजे, परकास के कनिका सिदान्त के परतिपादक कौन थे, परकास के कनिका सिदान्त के परतिपादक कौन थे, हाइगेंस, न्यूटन, फ्रेनल या मैक्सवेल, तो इसके correct answer हो जाएगा, option number B, Newton, जो की परकास के कनिका सिदान्त के परतिपादक थे, दोस्तो, option number B, correct answer हो जाएगा, आप लोग याद कर लिजेगा, question है दोस्तो, कि cathode किरने समू है, बताए, cathode किरने जो है, किसका समू है, तो याद करिएगा, इसका correct answer हो जाएगा, option number E, electronों का, cathode किरनों जो है, एक, electronों का समू है, option number E, correct answer हो जाएगा, चालिस नमर का, अगला question देख लिजेए, इन में से कौन आवेश रहीत है, बताए, इन में से जो है, ऐसे कौन है, जिसके पास charge नहीं होता है, आवेश रहीत है, वो, alpha कन, vita कन, photon या proton, तो इसका correct answer हो जाएगा, option number C, photon जो की charge लेश होता है, अवेश रहीत होता है, अगला question देखिए, मिलिकन की टेल बूंद विधी द्वारा ग्यात किया जाता है, electron का, क्या ग्यात किया जाता है, electron का, मिलिकन के, टेल के बूंद विधी द्वारा, दरबेमान, आवेश, वेग, याइन में से कोई नहीं, तो 42 टू नमर का right answer हो जाएगा, दोस्तो, आप लोग right answer इसका comment में बताएगा, ये HW है, कि इसका right answer क्या हो जाएगा, अगला question देखिए, क्या है, कि hydrogen spectrum की कौन सी सेनी अबरक्त भाग में नहीं परती है, कौन सी सेनी अबरक्त भाग में नहीं परती है, तो इसका correct answer हो जाएगा, अगला question है, एक सरल सुक्ष में दर्सी से बना हुआ परती भीम होता है, तो ये जो है कालप्निक और सीधा होता है, अगला question देखिए क्या है, निम्लिकित में से कौन सही है, बताएगा बाइनरी नमबर है दोस्तो, आप लोग सबका निकाल लीजीएगा, उसके बाद जो सह रहेगा उसका क्रेक्ट आंसर कर दिजिएगा आप लोग के लिए भी जो है हम बर्क है हम जो एक वीडियो बनाएंगे जिसमें सिर्फ बाइनरी नंबर बता देंगे कि कैसे निकाला जाता है और एकदम सौट को तरीका से बताएंगे आप लोग फिर कभी नहीं भूल पाईए गया अगला क्विचन देखिए क्या है दाधा अभ्य पर्मानु के सन्यु जक्ता होती है बताएं दाता अप दर्व पर्मानु के सन्यू जक्ता कितनी होती है तो 5 होती स्थ स्क्राइगों46 अगला क्विचन है दुनग अध Greeks am 101 का दसमलब पदती मान क्या होगा तो दोस्तों यह भी जो है दसमलब पदती मान जो है आप लोग को सिखा देंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक इसका correct answer देखिए जो हो जाएगा वो हो जाएगा 21 हो जाएगा अगला कोशन देखिए क्या है दायोड का उपयोग करते हैा एक किसके दिरिश्ट कारी की भाती जिस्ट कारी की महथी जो है अर्थालिस नमत का एकदम correct answer हो जाएगा अगला question है पीपरकार के अर्थचालक में आवेश वाहक होते हैं कौन होते हैं पीपरकार के अर्थचालक में आवेश वाहक तो वो होते हैं वीवर होल option number B correct answer हो जाएगा अगला question देखे क्या है किसी बिंदूत्व असरोथ से परिमीती दूरी पर तरंग गराम होता है क्या होता है तो गोलाकार होता है option number 1 correct answer हो जाएगा तो दोस्तो आज यहीं तक अगर यह वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और आप लोग अपना score बताना नहीं भूलिएगा कि आप लोग जो है 50 में से कितना सही किये आप लोग कमेंट में जरूर बताएगा अपना score तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू बाइब बाइ